आज हम देखेंगे सूट की कटिंग और इस तरीके से बहुत से टिप्स हम आपके साथ सेयर करेंगे चलिए तो कटिंग न शुरू करते हैं कपड़े को सबसे पहले दो फोल्ड में फोल्ड करना यह देख सकते देखिए क्योंकि साइज जो है नॉर्मल साइज से भी कम साइज इसलिए इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो सूट की कटिंग हो जाएगे अराम से और कपड़ाई बहुत बचीगा यह कपड़ा बेश्ट नहीं जाएगा उस तरीके से कपड़े को फोल्ड करके रहेंगे अच्छे सारी चलबट हटा देंगे साइट बंद और और साइट मार्किंग हो गई अब जितने सूट की लंभाई उतने लंभाई दो रहेंगे है इस तरह किसे आप अ während कर देंगे या इंशी टेप की साइथा से आप कर लें अब सबसे प्रेड देखेंगे तिरा तो तिरा रख़ना 5.5 और आर्मुल भी रखेंगे 5.5 और यहां पर इस तरके से मारकिंग करेंगे यह देखिए होगी मारकिंग आब इंशी टेप लेंगे ऊपर रखा है 5.5 और नीचे रखें दिखाएंगे किस तरीक से मार्किंग करनी है आग ऐसे पर मारकिंग करने के बाद गोलाई देदेंगे और मुल में है अब देखेंगे जितना आपका चेश्ट फिक्स नाफ लेंगे आप चेश्ट का जैसे हमारा फिक्स नाफ है 31 31 में 3 इंच प्लस कर लेना है 31 32 33 34 हो जाएगा आप 34 का आधा करेंगे तो लेंगा वैर साड़े 8 आप इंची टेप मूड का इस तरिके से मेंजिं कर सकते हैं देखिए मार्किंग कर दी हिप पर करेंगे 14 इंच पर मार्किंग और कमर पर करेंगे 7 इंच पर मार्किंग यह देखिए इस तरीके से तीनों मार्किंग हो गए अब जिस तरीके जैसे चेश्ट का मार्जन निकाला है चेश्ट का मतलब चेश्ट का मेजर्मेंट निकाला है उसी मेजर् लगाया हमने शाड़े साथ पर अब नीचे आएंगे नीचे पल्ले देख़ें किसने चोड़े रखने हम लगारे नौइज पर मार्कींग 되어 तो सिरुपन, कर देखें आर्मूल तो हम लिए निचान लगाये देज視िति दो अविछ फीर इंच लगा रहे हैएं इस तरीके से गोलाई दे देंगे तो आभ ट्राफ इंग हो गई है इस पर कछ देंगे कट्ण को देखेंटर्मार्किंग कीथी उस पर कट्डेंग करनी है कि पृस्ते तरह किसा अराम से कटिंग कर देंगे हैं तो कितने आसाने से सूट की कटिंग को यह और में लिए पर आई ओप आपको समझ आया होगा आई है यह देखिए त्छी कटिंग हो गई धी रिए काम करेंगे देखिए कि ट्बलाża काल देंगे हां से और अब देखेंगे स्लिप कटिंग तो दो पार्ट में देखी कपड़ा पहले हम दो पार्ट में रखेंगे इसको फिर फोल्ड कर लें तो हो जाएंगे कपड़े के जरी दिखिए तरह से सीधा कर लें रिए लंभाई का लें हम 17 अब फिर मार्केंग इंगे और को डबबा बन गया अराम से आपको समझ आ रहा होगा अब साइट से कॉर्णर में तीर इंच पर मार्किंग करेंगे यह देखी इस तरह के से और बाजू की गोलाई जितनी है आपकी उसमें देल इंच प्लस करके गोलाई पर निशान लगा दें से इंटिक के साइथा से कटिंग कर लेते हैं तो बहुत अर्छी फिiałती निशिंग आती है और प्रिटींग विर से तारका से फिनषान देके गोलाई इस तरह को देनी है और इसी पर कर लेंगे कटिंग यह देखिए उससे लिप की कटिंग हो चुकी है अब इसके आर्मुल्गी भी चटिंग कर लेते हैं फ्रंट साइड की इस तरह के से खोलेंगे इंच टेप लेंगे बीच बीच निशान लगाना यह देखिए एक साइड में और आद अच पर मार्किंग करेंगी यह देखिर इस तरिके से कि और इसी निशान से इस तरीके से निशान लगा मार्किंग करनी है कि स्लिप की फ्रंट आर्मूल की इस तरीके से च्छटिंग कर लेते हैं बहुत आसानी से हो जाती है यह देखिए फिनिशिंग अच्छी आती है और जो सूर्पन की तयार होता है